जहीं दोस्तों एक बहुती दुखत और unfortunate डेट की घटना सामने आई है हुआ यू कि एक 4 साल के बच्चे की मूँ के अंदर बलून फसने की वज़े से मौत हो गई है वो बच्चा अपनी बहन के साथ बलून के साथ खेल रहा था और बलून को फुलाने के वक्त बलून मूँ के अंदर चले गया और कहीं न कहीं वो ट्रॉट में फस गया जिसके बाद बच्चा खासने लगा और उसे सास लेने में तकलीफ होने लगी और उस बच्चे की दुखत मुर्ती हो गई क्योंकि वो सास नहीं ले पा रहा था सही तरीके से क्योंकि वो बलून जो है सास की नली में अटक गया था कोहां फस गया था वो बच्चा सास नहीं ले पा रहा था और उसकी मुर्ती हो गई जितनी मुझे जानकारी है उसे दो हॉस्पिटल में ले जाया गया था पहले जिसके बाद उसे नानवती हॉस्पिटल में लेके जाने के बाद वहाँ वो नानवती हॉस्पिटल में उसे dead declare किया गया तो कही ना कही ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप अपने बच्चों को इस तरीके की चीजों से खेलने ना दे कुछ दिन पहले ही एक ऐसी घटना इस तरीके की ही घटना सामने आये थी कि बच्चा लिफ्ट में फस गया था और उसमें कुछलने की वज़े से उसकी मौत हो गई थी और अब ये घटना सामने आये कि बच्चा बलून के साथ खेल रहा था और बलून मूँ में चले जाता है फिर वो ट्रॉट में फस जाता है और कहीं ना कहीं सास नहीं लेने की वज़े से उस बच्चे की मौत हो जाती है मतलब कोई सोच भी नहीं सकता कि इस तरी किसे देट हो जाए तो कहीं न कहीं इस बातों पर आप ध्यान रखे अपने बच्चों को इन चीजों से दूर रखे लिफ्ट में अकेले अकेले अपरेट करने ना दे बलून से खेलने ना दे बलून जैसी चीजों से खेलने ना द तो आप विशेज ध्यान रखे इन बातों का आप सब अपना ख्यार रखे सबी को दूआउ में याद रखे Thank you so much